MBT हमारे किसान derived from kita YouTube और सब्सक्राइब करने के लिए और पोशिशत की जा रहीड है अप क्योंकि प्रवानचल के रहने वाले हैं उधर कैसा किसानों को ले कर किया लोगों की राये किसानों को लेकर नहीं यह देस की ताना साह मुड़ान मंतरी को ले कर अबाय जिस 26 तारीक को जिस तरह से टिकेश साहेब को उपर इन लोगों ने अत्याचार किया और बीजेपी का विधायक नंद किसोर गूजर के कुछ चम्चों ने गुंडों ने भाजपा के गुंडों ने किसान नेता के कैमपसों में हलहलके कैमपस को तोड़ा गया और मारा गया इससे किसान आक्रोशित हो गया है और किसान इतना आक्रोशित हो गया सिंधू बाडर पर तो सीब चर्चाई यूद्पुर्वान चल में हुआ करते थे लेकिन जब से दिल्ली गाजी पूर यूपी बाडर पर यह धरना सुरू हो गया 26 तारीक के राज से ही पूरे परदेश पूरे देश में किसानों के एकदम आग भबूला हो चुके हैं अभी आप देखिए अंतर राष्टिय के लोगों ने ट्यूट किया किसानों के आंदो जलते हैं हमारे किसान आतंकवादी हो गए खालिस्तानी हो गए यहीं किसान हिंदुस्तान के उस राजा को दो दो बार कुर्सी दियने का काम किये आज इस हमारे किसानों के पीट पे भी छूरा भोगने का काम किया है और पेट पे लात मारने का काम किया है सिर्फ दो आदमि के चक्कर में अडानी और अम्बानी के चक्कर में मेरा आप चैनल के माध्यम से अन्रोध है कि मोदी जी अमिस्था जी इन्हीं किसानों ने आप दोनों को गुजरास सिला के हिंदुस्तान के दिल्ली कुर्षी बैठाने काम किया था और अब अपने अडानी अम्बानी के चक्कर में उसकर में किसानों के हमारे भाइक हमारे लोगों के ऊपर पेच किसान निकल पड़े हैं अभी भी शाजिश है कि इस रोड यह रोड जो खाली थी जिसे दिली से लोग आते थे कोई डिस्टर्बिंस नहीं था इडर से भी आते दो को डिस्टर्बिस्स किसान वहां रास्ते में नहीं लोगा थे ताराम से चले जाते उनकी अंदर एक करने का यह प्लानिंग थी सरकार तो सरकार शायद गल्टी कर गई इश्वर हमारे साथ है कि जितनी ही शाद शादीश्य रोज करते हैं वो क्रते सरकार यह बी बूल गई इंटर्इशनल वार्टर नहीं रहे इनने शायद फैंसिंग इंटर्नेशनल वार्डर पे लोसी पे लेसी भी करना चाहिए था जिससे पाकिस्तान से कोई आतंगवादी नहीं आता और चीन के जो सैनिक आकर रोज करते हैं गलवान घाटी करते हैं यह नहीं बसा पाते हैं तो जितना बंदोबस्त यहां किया हुआ है उतना ही लेरिंग आफ वो करते हैं अगर बॉर्डर पे इत और मैं प्रधान मंत्री जी से कहता हूँ क्योंकि वो गुजरात से आते हैं गुजरात में बहुत बड़े महात्मा जी थे जो हमारे बापू है वो बड़ा उनका भजन था वह सुन ले रगपती रागव राजाराम जी का भजन सुन ले जो गांदी जी का प्री भजन था औ क्यूंकि हुमारे है कि मोदी जी तरीके से कमारे हम लोग उनके बच्चे तो मा आग रहए करता हूं श्याइन के प्रेम सतमानि के फ्रेम से उपर आएं इन किसानों की बात सुनें तीन काले कानून वापस यह हम अपश टे हम अपनी आफ चले जाएं momentos अ देखें जो वर्तमान सरकार है केंदर राज्य की सरकार है वो इन कानूनमों को सही बता रही है। लेकं किसान जो हैं पता है कि इस कानूनमों से दो लोगों का फायदा होना है वह हमभानी अड़ा नी और और इसके लाबा किसी और का फाइदा ने बना जैसे अभी आप बजट का एलोकेशन देखिए हमें लगता था कि कॉर्पेट कंपनियों में काम करने वाले जो नौजवान साथी हमारे हैं उनकी सेलली डाउन हो गए लोगडाउन में कॉर्पेट कंपनियों ने 40% सेलली उनकी क दोरान इसका भी तो विमर्शोना चाहिए देश में और कितने नौजवान साथी मिडल क्लास के लोगों का तो किसान इहां क्यों बैठे में है किसान इसलिए बैठे में है कि यहां पर जो एक आधिकार हो रहा है कि कोशिशें जो सरकार कर रही है अंबानी अडानी को देने क कि इसके खिलाफ है क्योंकि इस कानून का जो तीसरा पक्ष है जो आविश्यक वस्तू अधिनियम का चंशोदन इसमाने लिम्टेट स्टॉकिंग है उसका आने वादे भविश में सबसे बड़ा नुकसान मिडल क्लास को होने वाला है क्योंकि मिडल क्लास को महंगाई की मार बहुत ज्यादा पड़ेगी ते देश का नुकसान घंने पर क्यों तुल रहे हैं इव यह तार लगने यह तो खेतों में लगाने कानून खराब हैं जो इने खेतों में किसान कोई लगाओगा और किसी पशू के दार लग जागी तो उनने काट देंगे तो उस पर भी जूर काम करवारा हूं कोई कर दे लिए और सोला यह करते तो किसानने आहने किजवरूत रहे हैं अब एक और इनकी बड़ी बड़ी निंद्न नीए बात अब यह तार लगाई नहीं लोगाने परता नी इंते वी इंड ए और जिए जन्ता किन्या लगाए थे गवाद इनन उन्ट तो जन्ता ने कही तो इनना पता निस अई होगी या किसी खुदुरत लेहन के दिमाग में गेरी रहे क्यों वेवकूफ इस काम ने कर रहे हो किसान ना इस रूकने वाला ना इस पर जाने वाला किसान थवडी सहीम से बैठा यह तो आशाबादी है छह महीं ने फदल ने कमा ले खराब हो जा फिर यह हटास हो कर नहीं बैठता फिर दूसरी वह फिर उसने कमावे और कुछर्थ उसमें पहला बारा भी कैट दे पिछला कर दे तो महीं मारता उसकी है पर कुछ आदमी ऐसे होंगे न्यू मान ले अब हम कुछ हो गिये और जो वे न्यू मानेंगे न्यू समझे उनका राक्ष्चा स्लूप हो लिया अर्तंगवादी किसाना ने बरता में ते यह पहले बहा अर्तंगवादी तो यह बढ़ने कहीं पर सो एक लड़का रहा उसके जुत्ते में वेड़गी इतनी दो लड़का ने पकेड़ी कहें खेंचीवा जब लिकडी और फिर किसाना ने उसकी डाक्टरी करवाई और वो उसाब पब्लीकार्ड में तो किसाना भेले काम कर रहा बुरे काम कितों आदती नहीं पिक्रीग